प्रतिभास सिंग की मुलाकात किस मुद्दे पर चर्चा हुई होगी इस पर भी कई तरहे की प्रतिभास सिंग ने राहूल गांधी को दिये फीडबैक में अगली सरकार कॉंग्रेस की बनने को आश्वस्त किया है अगर ऐसा है तो हिमाचल में कॉंग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री का चहरा कौन होगा या फिर सुयम प्रतिभास सिंग सिंग बनने की होड में है या अन्य बड़े चहरे इसमें शामिल होंगे इस तरहे की चर्चाएं सुनने को मिल रही है अब देखना है कि 8 दिसंबर के बाद रिजर्ट क्या आता है तब जाकर इन सारे चर्चाओं पर विराम लगेगा प्रदेश अर्ध्यक्ष कॉंग्रेस की प्रतिभास सिंग चे कल मध्या प्रदेश पहुँच गए थी और आज जिस काम के लिए गए थी वो काम हुआ काम क्या था जी राहूल गांधी जो आपको पता ही है एस लीडर है कॉंग्रेस के वो भारा जोड़ो यात्रा पर निकल आज कल मध्या प्रदेश से गुज़र रही है तो कल ही पहुँच गए थी प्रतिवा सिंग जी और आज वो मिली है वहां पर राहूल गांधी जी से और जो उनकी यात्रा चली है भारा जोड़ो यात्रा उसमें भी वो शामिल हुई है उनको टोपी शॉल जो भी हम हिमाचल के लोग करते हैं वैसा किया है उनके साथ भी करमाधिते सिंग जी भी थे और यूथ कोंग्रेस के भी लीडर थे तो कार जी क्या इंपूट किया है समाबले में आपके पास जी बिलकुल एनल जी हमाचल परदेश कोंग्रेस की जो अध्यक्ष है प्रतिवा सिंग जी वो कल महू पहुंची है मध्य परदेश के महू में गई हुई थी तो कल शाम को उन्हों ने एक जनसाबा को बहां संबोधित किया है और आज वो रभी बार को राहुल गांदी के साथ यातरा में शामिल हुई तो इस दुरान जो था वो राहुल गांदी जी को उन्होंने हमाचल परदेश के जो चुनाब हुए उसका फीड़बैक दिया है उन्होंने उनको आश्वस्त किया है कि हम सरकार में लोट रहे हैं तो इस तरह की यह मुलाकात थी और इसके साथ ही प जे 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 ऑंकार जी बहुत बड़ी यह अच्छा एक सवाल पूचा जा रहा है वैसे एक तो बड़ी बात है क्योंकि बहुत से नेता जो है वो मिल नहीं पा रहे हैं से यातरा के दाउन राहुल गांदी साथा आपको यात होगा कुछ नेता उनला जस्तान के नेताउने मि कोशिश की थी प्रतिवा सिंग जी भी गई कल उन्होंने बताया कि हूं मिलने वाले हैं आज मिली भी वह उनको सम्मानित भी किया रहल गांधी को और साथ में रैली में भी शामिल हूं तो इसकी राजनीतिक हलकों में वड़ी हल जल है उंकार जी आज सुबह से ही क्या क्या मा सोशल मेडिया के दोर में हम गुजर रहे हैं सियासत में भी आप देखेंगे कि जितने मूँ होंगे अतनी बातें जो है वो सुनने को मिलती हैं प्रतिवा सिंग जी जो है राहूल गांधी से उन्होंने बात की है तो जरूरी नहीं है कि हम यह माइने लगाए निकाल सकते है कि प्रत्विया सिंग जी ने खुद के लिए ही यह सिफारिश की ओ अग्रह किया हो राहूल गांधी जी साथ किए जी मैं यहाँ विमाचल परदेश की सीम बनना चाहते हूं इसके अलग भी माइने हो सकते हैं यह भी बहां डिसाइट किया होगा यह भी चर्चा की होगी उन हम ré Lexium कर सकते हैं कि वहाँ हुई होगी लेकिन जिसभी चीज पर चर्चा हुई होगे संदेश देश कि हम लीडर्शिप से डिस्टेंस कर रहे हैं खुद को लेकिन आपको पता ऐसा चाहिए किया है आज कांग्रेस का सबसे बड़ा इवेंट आज किया महीने भर से जो चला हुआ है असे भी उपर से ओ यह रहाल गांदी की भारज जोड़ो यात्रा है कभी यहां से भी निकलेग अच्छा जी एक और कांग्रेस की हैं हम चर्चा कर रहे हैं तो एक और बड़ा प्रशन उठाया है कांग्रेस की और से पोस्टल बैलेट को लेकर कुछ गंभीर आशंकाएं व्यक्त की गई हैं कुछ गंभीर सवाल खड़े किये गई हैं क्या सवाल है यह पुरानी बात तो है कुछ जोड़ा है कांग्रेस ने च्छे अब एक लानेल जी देखिए बहुत ही गंभीर विशे है और वड़ी चिंता की वार्पी है कि आठ दिसंबर को आप देखिए कि चुनाव का प्रिनाम आना है और अभी तक जो हाजारों कर्मचारियों के जो डाक मतपत्र हैं वही जो है वो मिल नहीं पा रहे हैं और जो कर्मचारी अपना पोर्ट जो है वो डाक के माधिम से भेज रहे हैं तो उन्हें रिसीद नहीं दी जा रही है इनी शिकायतों के लेकर कांग्रेस चुनाव आयो के आप पास आज पहुची हुई है कांग्रेस का जो बिदी विवाग देख रहे हैं अधिवक्ता हैं आयन महता तो उन्होंने चुनाव आयो के पास जो है एक विस्तित शिकायत पत्र वेजा है सोपा है तो उन्हें उसमें उन्हें यह जिकर किया है कि कुल एक लाग 27,000 और 287 पोस्टल वैलेट बोटर हैं तो इनमे से 69,723 स्टाफ पोस्टल व हो पाए हैं इसी तरह आप देखें कि सर्विस पोस्टल वैलेट जो है वो 66,569 है तो इनमे से भी 11,569 ही बहां-बहां जमा हो पाए हैं तो 56,000 वैलेट पेपर कहां गए हैं यह बहुत बड़ी चिंता का एक शबब जो है वो कांग्रेस के लिए बना हुआ है और कांग्रेस इसी अपनी चिंता को लेकर इसी एक शिकायत के साथ जो चुनावायोग आज पहुंची हुई है इसलिए गंभीर है पहले भी यह कुछ वर्ग कांग्रेस के तरफ से बाकी भी कर चुके हैं चुनावायोग से फरियाद लगा चुके हैं इसमें सिविल सुसालिटी के लोग जो किसी मंच पे तो नहीं बोली लेकिन वो चर्चा कर रहे हैं कि यह जो जितने भी करमचारियों के वोट हैं सिवाए जो आप यह समझे कि हमारे फौजी जवान है जो बहुत दूर दूर हैं जहां से डाक में दिक्कत भी हो सकती है पहुंचने में बाकियों के पांच तार के वोड़ों के हैं निग्मौ के हैं उन्हें नहीं मिले सर्विस वोट जो होते हैं जिए तक पहुंचपाई है तो उन्होंने ये भी कहा है, इसमें, इशारा भाजपा की तरफ ही होगा कि इन मतों को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है, और खासकर आप ये देखें कि OPS को जतना भी वोट है, उसे कॉंग्रेस अपना मान के चल रही है, तो कॉंग्रेस को ये भी लग रहा है कि कही इसा तो नहीं है कि कहीं वोट प्रभावित हो जागा, इतना दोने से नहीं पहुंचा है, या कहीं आप ये दिखें कि पांस तारीक को शाम को जब ये बता जाएंगे, एक्जिट पूल के ये टेंट बता जाएंगे, क्या होने वाला है गुजराता और हिमाचल में, तो कही करमचारी प्रभावितिया तो खुद ना हो जाएं, या उन्हें करना लिया जाएं, तो यहां से ये सवाल कांग्रस ने आज उठाए है, उमीद है भाजपा की तरफ से भी रियक्शन आने ही वाला होगा, आज नहीं तो कल आ जाएगा, वो भी हम अपने दर्श्कों को बता झाल